हेलो किसान मित्रो मैं आपकी अपनी एगरी डोक्टर आपका हारदीक स्वाकत करती हूँ आपकी अपनी यूटूब चैनल खेती की अदालत में किसान मित्रो इसके पहले की वीडियो में हमने देखा कपास की फसल में खर्पतवार नियंतरन कैसे करें आज के क्रुशिग नियान में हम जानेंगे कपास यानी नर्मे की फसल में बहतरी अंकूरन पाने के आसान तरीके पहला है भुआई के तुरंत बाद पानी देदे दुसरा है अगर आप भुआई के पहले पानी देते हैं तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा अगर आपकी मिट्टी रे तीली है तो पानी देने के एक से दो दिन बाद में बुवाई करें अगर आपकी मिट्टी मध्यम काली है तो पानी देने के चार से पांच दिन बाद में बुवाई करें अगर आग की मिट्टी बहुत बारी काली मिट्टी है तो पांच से छे दिन बाद मिट्टी को चेक करें उसमें नमी की मातरा चेक करें और उसके बाद छत्वे और सात्वे दिन में बुआई करें तिसरा है अच्छी बारिश के तुरंत बाद बुआई करें इसका सही तरीका ये है आग किस्म के आधार पर 3, 4 या 5 फिट के आधार पर सीधी लाइन बनाए इसमें 1 से 2 फिट के अतराल पर बिजाई करें और ध्यान रहें 3 से 5 सेंटीमीटर गहराई पर ही बिजो की बुवाई करनी चाहिए वनना अंकूरन में समस्या हो सकती है ऐसी ही और ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब लाइक और कॉमेंट्स करना मत भूलना धन्यवाद